हेई हाई गाईस इस विशाल एंड वंस अगें आम कम विट वीडियो जिसमें हम लोग OACP एग्जामिशन की रिगार्डिंग बाते करते हैं तो चोलो स्टार्ट करते हैं आज भी हम लोग OACP की रिगार्डिंग की बाते करेंगे और मैं आज आपको कुछ टीप्स और ट्रिक्स दूंगा होपसो आपको यूसपुल रहेगी और इंफर्मेटिव रहेगी तो इसमें जो आज हम लोग बताने वाल है इसमें कोई मशिन के रिगार्डिंग हम बात नहीं करने वाल है आज हम लोग यहाँ पर कुछ छोटी मोटी चीज़े बताएंगे कि लाइक जो इंपॉर्टन्स होती है मशिन सॉल्ट करने के लिए राइट होपसो मैं इंटार वीडियो में कुछ चोटी मोटी चीज़े इसे बताऊंगा कि जो इस यूसफुल होगी एक्जाम के टाइम पर और आप स्कीप नहीं कर रहे हो यह मैं गेस करता हूँ ठीक है होपसो आप इंटार वीडियो देखोगे उससे पहले है मैं आपको मेरा एक वीबसाइट दिखाता हूँ मेरे दो वीबसाइट से एक ब्लॉग है एक वीबसाइट से यहाँ पर मैं मेरा ट्रेनिंग परपस के लिए रिगार्डिंग मैंने वीबसाइट बनाई है और मेरी द से लो स्टार्ट करते है यहाँ पर डिस्क्रिक्शन में मैंने लिंक दी है github की github की link आप ओपन जब करते हो तो आपको इक फोल्डर आपको स्टार्टिंग में मिलेगे ब्राउजर इन्फो बबसूट इंट्रोड एक्स्कुल इंजक्शन सर्वीसेज वाइफाइ वीब वड्राउज के बारे में और नीचे कुछ cheat sheet है और अंडमो स्कानिंग कैसे करते है स्कास्च मेंनी स्कानिंग क्लिए रिखा तो वहां पर हमेंृच्च में स्कानिंग कि vulnerability tools है find करने का vulnerability find करने का tools है और यहाँ पर Drupal scanner भी है jumla scanner भी है WP scanner भी एठी है बहुत सारे scanner है जिसका use करके हम CMS की websites को हम लोग CMS platform जो होता है उसे scan करते enumerations find out करते है right so next रहता है create directory dictionary from the web crunch dominant workgroups crunch password creating के लिए है how to create a password right so password files जो होती है not a password password files list हम लोग इसके use से create करते है most of आपको पता ही होगा crunch कैसे use करते है F crack जब G files G files को हम लोग password assign करता है G files को password होता है तो उसे crack करने के लिए जिब क्राके से use करते है उसके regarding भी यहाँ पर chipset D है बहुत सारे चीज़े है यहाँ पर listening ports क्या होता है metexpload handler क्या होता है NFS NFS का use कैसे करते है NFS exactly क्या होता है network file system क्या होती है और उसका use कैसे करना है right amount क्या होता है और सब चीज़े यह बहुत important things NFS vulnerability होगी तो इसका use most of करते है right तो NFS के बारे में भी यहाँ पर दी गई है information and mapping के बारे में बहुत ज्यादा chipset यहाँ पर दिया है and mapping deep scanning port scanning multi scanning OS detections और aggressive services detections output format कैसे create करना है and SE script का use करके हमें vulnerability कैसे find करनी है वह सब चीज़े यहाँ पर दी है privilege exclations भी दिया है cheat sheet है privilege exclations के बारे में like हम लोग enumerations कैसे करते है privilege exclations के regarding हमें privilege exclations करना है तो फिर उसे enumerate कैसे करना है वह सब चीज़े यहाँ पर दी है windows के भी wild windows के बारे में भी है wild card injection cron tap acuid है ठीक है सब भी है maximum maximum right तो इसका मैंने एक video बनाया था privilege exclations कैसे करना है तो यहाँ पर हम लोग वह भी ले रहे ठीक है वह भी cheat sheet है यहाँ पर script कुछ script होती है like PWK के मतलब हम लोग ACP examinations करते तो वहाँ पर कुछ script की जरुरत होती है वह script भी यहाँ पर दिये कौन सी script हो देखो आप ठीक है इसका भी यह भी हम लोग most of में यह यूज करता हो ठीक है तो TTY shell भी हम लोग कर सकते है यहाँ से कहीं से करना है तो देख सकते हो right test.txt में क्या है nothing और यहाँ पर मुझे shell shock के बारे में अपने मेने last video में मैंने बताया था SSH shell shock vulnerability के बारे में जो last मेरा video previous video उसमें मैंने बताया था सभी चीज़े यहाँ पर importance है ऐसा नहीं के लाइक हमें SPCP कुछ syllabus cover करना है जितना हमें materials मिले ठीक है उतना हमें करना है बबsut intruder के बारे में right wep applications penetration testing आप कर रह हो तो बबsut intruder का भी यहाँ पर details दिया है ठीक ही आप देख सकते हो बबsut attacks के बारे में payloads दिया है which is very important for the wave penetration testing and one more thing is that SQL injections also available गिस नहीं पर दिया है और यूनियन के बारे में बताया है फिर आगे जाके उनोंने वर्जन चेक किया है टेबल स्य प्यांड के शायद है तो अब देख सकते हो बहुत जादा इन्फरमेटिव या इन्फरमेशन दी है और हम लोग नहीं चाहते है तो web application का एक folder वहाँ पर available है जहाँ पर आपको LFI और common, command injection sorry, command injection, uploading bypass, face json web tokens, attack factor के बारे में भी दिया है, tools क्या है inmap, nicto, SQL injections, vega search exploit, SQL ninja also available SQL map also SQL injection, automatic SQL injections and data enumeration tools है यह जहाँ पर आप dump कर सकते हो and crack कर सकते हो, password hash right, किसका यूज़ करके SQL link जाका और यहाँ पर SQL map भी है and mapping भी है और यह है हमारा nicto, nicto में क्या करते है identifies, installed, web services कौन सी है और outdated versions कौन सा है outdated version होगा तो obviously हम लोग उसका vulnerability use करके attack कर सकते है ठीक है तो यह है बहुत important things LFI के बारे में देखते है क्या है last में very good, very informative तो तो देखो आप यहाँ पर इतने अच्छी खास information पड़ी है और हम लोग miss करेंगे तो फिर it's your loss so hope so यह जो वीडियो मैंने बनाया है आपके information ज्यादा increase करने के लिए और बढ़ाने के लिए हम maybe आपको यह पता होगा पहले से तो जिसको पता नहीं हो वो लोग use कर सकते हो download it and use it right okay guys I hope so you get it very well यह वेबसाइट से आप once again I want to say like यह चेक कर वेबसाइट और मुझे बता हो इसमें कुछ problem होगा तो and if anyone want to join our courses then you can join right we providing like ethical hacking courses OACP CISSP OWASP सब्सक्राइट Python, Red Hat, Web Development Android Development और बोट सरे courses available online offline courses also available right so you can contact us and join with us right so thank you guys for watching my entire video hope so you like subscribe thank you bye-bye see you sign out and you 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 you